चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी ऑटो न्यूज नंबर 55। आज थर्टी फर्स्ट मई है, आखिरी दिन है इस महीने का। एंड, uh, जी हाँ, इस महीने की आखिरी ऑटो न्यूज है। लेकिन उसके पहले दोस्तों, क्या हमने फ्रीक्वेंसी कम करनी चाहिए ऑटो न्यूज की? क्योंकि, uh, हफ्ते के ऑल्टरनेट डे हम करते हैं, लेकिन इतनी ज़्यादा खबरें होती नहीं है और व्यूज़ भी इतने ज़्यादा नहीं आ रहे। तो क्या हफ्ते में एक या दो बार करें, या ये जो, uh, फ्रीक्वेंसी है ऑल्टरनेट डे की वो रखनी चाहिए? ज़रूर बताइएगा आज कमेंट सेक्शन में। वैसे दोस्तों आज बहुत सारी खबरें हैं, इंटरेस्टिंग खबरें। सबसे पहले बता दूं दोस्तों, ईटी ऑटो की एक रैंकिंग आई हुई है जहां पे उन्होंने फाइंड किया है कि किस, अ, कार ब्रांड की जो सेल्स रेवेन्यू है पर यूनिट सबसे ज्यादा है। पर यूनिट यानी डीलरशिप, एक डीलर में साल भर में कितना रेवेन्यू जनरेट करता है ब्रांड, उसके हिसाब से उन्होंने रैंक किया है। नंबर वन पे आता है, पता है कौन? नहीं दोस्तों, मारुति नहीं, Ford नहीं, टोयोटा नहीं, किया। जी हाँ, पर ईयर पर डीलरशिप या फिर पर यूनिट कहेंगे 106 करोड़ का बिजनेस करते हैं। That is a big thing. दूसरे नंबर पे Hyundai आता है 50 करोड़ पे, थर्ड नंबर पे टोयोटा आता है कुछ 38 करोड़ बिजनेस करता है, एंड then Ford 32 करोड़ और मारुति सुजुकी जो है दोस्तों 30 करोड़। उनके बहुत ज्यादा डीलरशिप आउटलेट्स हैं और उनकी जो पर टिकट प्राइस होती है, मतलब जब गाड़ी लेते हैं तो वो कुछ साढ़े सात लाख की है वर्सेस साढ़े पंद्रह लाख किया की, and that's why, uh, per dealership per year सबसे ज्यादा किया का है। सो या that's what it is. वैसे दोस्तों अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो, पहली बार हमारी ऑटो न्यूज देख रहे हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम एक नया वीडियो अपलोड करते हैं। दोस्तों अब दुनिया में, अ, कार्स जो हैं ऑटोनॉमस कार्स बढ़ रहे हैं, ज्यादा सॉफ्टवेयर आ रहे हैं कार में and they are getting more connected, और उसकी वजह से सेफ्टी इश्यूज भी आ रहे हैं। और पता है, अ, Ford, जनरल मोटर्स, अ, रेनो, ये सब जो कंपनीज है, कुछ चार पांच अलग-अलग कंपनीज है जो ब्लॉकचेन की टेक्नोलॉजी कार्स में लेके आ रहे हैं। यस, आपको पता है कि crypto currencies, bitcoin, Ethereum, dogecoin, इनके अंदर ब्लॉकचेन बेसिकली टेक्नोलॉजी यूज की जाती है। लेकिन अब सेफ्टी के लिए, क्योंकि सोचिए दोस्तों, आपकी कनेक्टेड कार है और कोई हैक करता है और चलाते समय उसका एक्सीडेंट करवा देता है या बीच जगह पे रुका देता है गाड़ी को सॉफ्टवेयर के द्वारा, that's a very very big risk. और इसकी वजह से Blockchain Technology आ रही है which will make your car safe, connected car safe. दोस्तों अंडर प्रोडक्शन Toyota मिराई, जी हाँ, ये जो सेडान है ये हाइड्रोजन, अ, अ, यूज करती है बेसिकली एज अ फ्यूल, और उसने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड कर दिया है। एक सिंगल टैंक ऑफ हाइड्रोजन पे, एक सिंगल रिचार्ज पे दोस्तों हजार किलोमीटर के ऊपर चली गई है। सोचिए, once you have filled the, uh, tank, हजार किलोमीटर की range, that is absolutely crazy. जी हाँ, पेरिस में अभी तक आई नहीं है, प्रोडक्शन चल रहा है उसका, अंडर प्रोडक्शन जैसे मैंने बताया, but, uh, yes it's a clean fuel efficient, fuel efficient से भी ज्यादा क्लीन व्हीकल है, क्लीन फ्यूल का इस्तेमाल करती है Toyota Mirai. Thousand kilometres per tank, wow.
ऑलराइट दोस्तों, BMW की X7 dark shadow limited edition India में आ गई है, मतलब ग्लोबली लॉन्च हो गई है, इंडिया में भी आ गई है, उसकी प्राइस आ गई है। ये लिमिटेड एडिशन है दोस्तों, सिर्फ 500 यूनिट्स आपको मिलने वाले हैं और प्राइस पता है 2.02 करोड़ एक्स शोरूम, मतलब ऑन रोड तो आपको कम से कम 2 करोड़ 20 लाख या 30 लाख तक चली जाएगी। जी हाँ, लेकिन इंजन भी वैसा है, कुछ 400 हॉर्स पावर इंजन है एंड 760 न्यूटन मीटर टॉर्क है इसका, टोटल 3 लीटर एंड 6 सिलेंडर का इंजन है। So yes, are you interested? जाइए जाइए BMW के शोरूम में 2 करोड़ 20 लाख खर्चा करने। दोस्तों Mahindra की तरफ से कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग खबरें आ रही हैं। सबसे पहले बोल दूं कि अगले 5 साल में 9 नए कार्स ये लॉन्च करने वाले हैं। यस, 9 न्यू कार्स। उसमें थार 5 डोर होने वाला है। अभी जो थार है ऑलरेडी 50,000 बुकिंग हो गए, एक साल का वेटिंग है, लेकिन ये 2 डोर वर्जन है, 5 डोर वर्जन भी आने वाला है। उसके बाद में स्कॉर्पियो नहीं आने वाली है, XUV 300 आने वाली है, XUV 900 नहीं आने वाली है, बोलेरो का भी नया वेरियंट आने वाला है। तो ऐसे बहुत सारी नई गाड़ियां Mahindra लॉन्च करने वाला है अगले 5 सालों में। Yes, they are betting big on SUVs. वैसे दोस्तों एक इंटरेस्टिंग खबर भी आई हुई है और दोस्तों जो XUV 700 है उसके पावर ट्रेन के कुछ डिटेल्स आ गए हैं। जी हाँ, it's not going to be pure petrol और डीजल, ऐसे कहा जा रहा है कि ये हाइब्रिड होने वाली है। इसका मतलब इसके अंदर इलेक्ट्रिक मोटर भी होगी, so it will be far more fuel efficient. अब आने के बाद देखेंगे दोस्तों। अब ये हाइब्रिड माइल्ड हाइब्रिड होगी, एग्रेसिवली हाइब्रिड होगी, ये पता नहीं है, बट यस मेरे हिसाब से आप पूछोगे तो it will be mild hybrid, जहां पे सेकेंडरी इंजन जो होगा वो इलेक्ट्रिक मोटर होने वाली है, which will basically drive and increase your fuel efficiency. So yeah जी हाँ, Mahindra बहुत कुछ कर रहा है एंड XUV 700 electric भी आ रही है, not electric, hybrid. Alright, 2022 की दोस्तों HyundaiCreta, जी हाँ, ये जो अपग्रेडेड वर्जन है क्रेटा, आपको पता है कि बहुत ही पॉपुलर है इंडिया में। इसका जो नेक्स्ट वर्जन आने वाला है उसके टेस्ट म्यूल्स अब टेस्टिंग चालू कर दिया है, रोड टेस्टिंग्स वगैरह आ गए, इनफैक्ट फोटो वगैरह भी आ गई है। एंड कहा जा रहा है कि interior and exterior, in fact exterior styling में बहुत ज्यादा डिफरेंस होने वाला है, इंटीरियर्स में भी बहुत सारा चेंजेस होने वाले हैं। एंड ये इस साल नहीं दोस्तों, शायद अगले साल 2022 में लॉन्च हो जाएगी, बट यस टेस्टिंग चालू हो गई है न्यू Hyundai Creta की। टू व्हीलर्स की बात करते हैं, इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स की। Yamaha E01 कुछ 2-3 हफ्ते पहले मैंने, नहीं एक हफ्ते पहले आपको खबर दी थी इसकी कि Yamaha लेके आने वाला है उनकी E01 scooter. ये प्रोडक्शन में चली गई है, इलेक्ट्रिक व्हीकल है, इलेक्ट्रिक स्कूटर है, मैक्सी स्टाइल स्कूटर है एंड uh, बहुत ही जल्दी लॉन्च होगी। प्रोडक्शन में गई है, इसका मतलब by Diwali it should launch. In fact नाम जो है उसका वो अगले 2-3 महीनों में आ जाएगा और उसके बाद में एंड ऑफ द ईयर या फिर अर्ली नेक्स्ट ईयर लॉन्च हो जाएगी Yamaha की भी E01। और ये एथर 450X है, आई क्यूब है, बजाज चेतक, ये जो इलेक्ट्रिक स्कूटर्स हैं उनके साथ कंपीट करेगी।
और दोस्तों Kia Sportage, जी हाँ, ये इलेक्ट्रिक एसयूवी है किया की तरफ से, इसके टीजर्स आ गए हैं। वाओ, लुक्स रियली स्लीक, बहुत ही अच्छी दिखती है ये Kia Sportage. लेकिन रुकिए, होल्ड योर हॉर्सेस, ये इतनी जल्दी नहीं आने वाली है। ये शायद अगले साल इंडिया में लॉन्च हो जाएगी, ग्लोबल लॉन्च शायद एंड ऑफ द ईयर हो जाएगा। बट येस, Kia Sportage, वैसे किया दोस्तों बहुत ही, मतलब उनके जैसी जो एंट्री हुई है इंडिया में, I don't think any other car brand has got it. So yes, good on Kia. चलिए दोस्तों, वक्त होता है Auto Fact का। आपको पता है अभी तो बहुत यू नो कॉमन हो गया है थ्री इयर्स थ्री हंड्रेड थाउजेंड या फिर फाइव इयर्स फिफ्टी थाउजेंड किलोमीटर्स की जो वारंटी होती है। सबसे पहले नाइनटीन एटीज़ में सबसे बड़ी जो वारंटी इंट्रोड्यूस की थी वो थी Hyundai ने। पता है कितनी यूएस में की थी दोस्तों? टेन इयर्स हंड्रेड थाउजेंड माइल्स की वारंटी दी थी। ओह, that is crazy. Ten years and hundred thousand की वारंटी। इसका मतलब आप गाड़ी लीजिए, उसके बाद में दस साल तक वारंटी है। दस साल तक वैसे भी ज़्यादा कोई इस्तेमाल नहीं करता है। सो या that was the auto fact of the day. चलिए दोस्तों, आज की हमारी ऑटो न्यूज़ नंबर 55 यस खत्म होती है इधर ही। अच्छी लगी ना? जी हाँ, कोशिश करते हैं आप तक अच्छी अच्छी ऑटो न्यूज़ पहुंचाने के लिए। अगर अच्छी लगी लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, इस video में इतना ही। अगले video तक keep tracking and drive safe.